गुजरात के शिक्षा मंत्री जीतू वघानी ने कहा था कि जिन्हें गुजरात के स्कूल पसंद ना हो, वो गुजरात छोड़कर चले जाएँ। गुजरात के स्कूलों पर ऐसे बयान के बाद दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने गुजरात के शिक्षा मॉडल की पोल खोलकर रख दी। मनीष सिसोदिया गुजरात के शिक्षा मंत्री के विधानसभा क्षेत्र भावनगर में सीधे सरकारी स्कूलों में पहुँच गए। मनीष सिसोदिया ने गुजरात के सरकारी स्कूलों की हालत के फ़ोटो सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए लिखा 27 साल से गुजरात में सरकार चला रही भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात के लोगों को कैसे सरकारी स्कूल दिए हैं, उसकी एक झलक ये देखिए। गुजरात के शिक्षा मंत्री की विधानसभा भावनगर में आज मैंने दो स्कूलों का दौरा किया। गुजरात के शिक्षा मंत्री की अपनी विधानसभा के स्कूलों में कमरों में मकड़ी के जाले लगे हुए हैं। स्कूल में बच्चों के बैठने के लिए डेस्क तो छोड़िए, फर्श भी किसी किसी कमरे में ही है। यह है गुजरात में बीजेपी का शिक्षा मॉडल, जो बीजेपी ने 27 साल में गुजरात में डेवलप किया है। गुजरात के शिक्षा मंत्री के इलाके में जो स्कूल हैं, वहाँ टॉयलेट ऐसे हैं कि आप एक मिनट नहीं खड़े रह सकते। कैसे यहाँ कोई टीचर सात घंटे स्कूल में रहकर बच्चों को पढ़ाएगा? पेरेंट्स ने बताया कि बच्चों या टीचर्स को टॉयलेट जाना होता है तो घर चले जाते हैं और कभी तो वापस ही नहीं आते। मनीष सिसोदिया ने गुजरात के सरकारी स्कूलों के क्लासरूम से लेकर टॉयलेट्स की हालत दिखाई तो केजरीवाल भी पीएम मोदी के गुजरात मॉडल का मज़ाक बनाते हुए कहने लगे, सरकारी स्कूलों की ये बदहाली देखकर बहुत दुख होता है। हमें आजाद हुए पिछहत्तर साल हो गए, हम अच्छी शिक्षा का इंतज़ाम नहीं कर पाए। क्यों? हर बच्चे को बेहतरीन शिक्षा नहीं मिलेगी तो भारत कैसे तरक्की करेगा? आइए हम प्रण लें कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, इसके लिए हम सब मिलकर प्रयत्न करेंगे। दोस्तों, मनीष सिसोदिया का गुजरात के सरकारी स्कूलों पर ऐसे छापे मारना और सरकारी स्कूलों की हालत दिखाना देश की राजनीति के लिए अच्छी बात है। जानते हैं क्यों? क्योंकि हो सकता है कि ऐसे कदम से चुनाव में धर्म की बजाय, जात की बजाय शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे मुद्दे चुनावी मुद्दे बन जाएँ। खासतौर पर गुजरात, जहाँ करीब 20 साल से ज्यादा का वक्त हो गया, लेकिन चुनाव हिंदू मुसलमान पर ही होते हैं। आप आम आदमी पार्टी की ऐसी राजनीति को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें।